दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel study with As में। हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे reasoning में Missing Number के बारे में। देखिए दोस्तों, Missing Number में एक Missing Number एक चैप्टर है जिसमें क्या होता है, एक संख्याएं लुप्त होती है, उसको हमें ज्ञात करना होता है। ठीक है दोस्तों, तो आज हम उसी टॉपिक पर बात करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसमें मैं पहले कुछ बेसिक चीज़ें बता देता हूँ, उसके बाद क्वेश्चन को Solve करेंगे तो बहुत ही आसानी से Solve कर पाएंगे। देखिए दोस्तों, उसमें क्या क्या होता है। पहला तो होता है उसमें किस किस टाइप के प्रश्न आते हैं और उसमें क्या क्या करना होता है, ये सभी टॉपिक पर बात करते हैं। देखिए दोस्तों, पहली बात तो यह है, पहले तो उसमें क्या आता है, योग पर आधारित प्रश्न, यानी कि जोड़। क्या करना होता है, जो जोड़ से संबंधित प्रश्न होते हैं वो भी आते हैं, और दूसरा घटाना से भी संबंधित प्रश्न आते हैं। ठीक है, तीसरा गुणा से भी संबंधित प्रश्न आते हैं, और भाग से भी संबंधित प्रश्न आते हैं, वर्ग से भी संबंधित प्रश्न आते हैं, घन से संबंधित प्रश्न आते हैं, और मिक्स क्वेश्चन भी आते हैं, जैसे कि जोड़ और गुणा, गुणा और घटाना, जोड़ और घटाव। ठीक है दोस्तों, ये सभी प्रश्न पूछे जाते हैं इसमें। इसी टाइप के ये सभी मिक्स टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर में पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को Solve करेंगे, तभी ये बातें आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों, पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पहला, देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पहले में क्या करना है, लुप्त संख्या ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों, हमने आपको बताया कि इसमें क्या होता है कि एक लुप्त संख्या होती है और उसी को हमें Solve करना होता है। देखिए दोस्तों, इस टाइप के प्रश्न को बहुत ही आसानी से Solve कर सकते हैं, इसमें कोई ट्रिक नहीं लगती है। इसमें थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे तो ऐसे प्रश्न बहुत ही आसानी से Solve कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, हम इसे Solve करते हैं। पहले इसे Solve करेंगे, फिर इसे, फिर इसे। ठीक है दोस्तों, इन तीनों को हम Solve करेंगे। तो पहले क्या करेंगे, देखिए दोस्तों, बीच में क्या दिया है, 99। तो हम क्या करें कि इन चारों में कुछ ऐसा करें कि बीच वाली संख्या प्राप्त हो जाए। तो देखिए दोस्तों, पहले क्या कर लेते हैं, हमें जोड़ लेते हैं। जो पहला दिया था योग पर आधारित प्रश्न, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पहले इसे जोड़ लेते हैं। देखिए दोस्तों, जो इस तरह से बना हुआ है, देखिए इस तरह से बना हुआ है ना, तो क्या करेंगे, पहले 8 में 8 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 16 होगा। ठीक है दोस्तों, कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा। और 7 में और 5 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। तो अब हम इन दोनों को आपस में जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, 28 होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर कितना है, 99। ठीक है, तो हमें क्या करना है, 99 लाना है, और यहाँ पर कितना दिया हुआ है, 28। ठीक है, तो आने की ये स्टेप गलत है। ठीक है दोस्तों, तो अब क्या करेंगे, अब दूसरा स्टेप इसमें Solve करते हैं। देखिए दोस्तों, क्या करेंगे इसमें, अब हम जोड़ घटाना करते हैं। देखिए दोस्तों, जब जोड़ने पे जब इतनी बड़ी संख्या नहीं आ रही है तो घटाने पे तो बिल्कुल नहीं आएगी। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, गुणा कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, 8 और 8 में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 64 आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, कितना आ जाएगा, 64 आएगा। और फिर 7 में और 5 से गुणा करते हैं, इनके बीच में क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। ठीक है दोस्तों, इनके बीच में प्लस कर देंगे और फिर क्या करेंगे, 7 और 5 से गुणा करते हैं तो कितना आ जाएगा, 35 आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, पहले 8 में 8 से गुणा किए तो 64 आया और 7 में 5 से गुणा किए तो 35 आया। अब इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 99 आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए बीच वाली संख्या आ गई, यानी कि ये स्टेप बिल्कुल सही है। देखिए दोस्तों ये स्टेप अब इसमें Solve करते हैं। देखिए ये स्टेप इसमें काम करता है कि नहीं। तो क्या करेंगे, पहले 3 और 3 में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 3 में 3 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, बताइए, 9 आएगा। ठीक है, कितना आ जाएगा, 9 आ जाएगा। और 6 में 9 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 54 आ जाएगा। ठीक है, तो 9 में क्या किए, सॉरी 3 में 3 से गुणा किए तो 9 आ गया और 6 में 9 से गुणा किए तो 54 आ गया। अब इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 63 आ जाएगा। यानी कि यह स्टेप बिल्कुल सही है, सब में काम कर रहा है। तो चलिए दोस्तों इसी स्टेप से इसे भी Solve कर लेते हैं। तो देखिए क्या होगा, 17 में 7 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 119। ठीक है दोस्तों, कितना आ जाएगा, 119। 17 में 7 से गुना करेंगे तो 119 आ जाएगा और 9 में 9 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 81 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 81। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, इनको आपस में जोड़ लेंगे तो कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। कितना हो जाएगा दोस्तों, 200। तो ऑप्शन नंबर किस में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है। ठीक है, 200। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, 200 भरा जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये प्रश्न आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दूसरा, देखिए दोस्तों इसमें क्या करना है, इसमें भी हमें Missing Number ज्ञात करना है। ठीक है दोस्तों, तो Missing Number हमारा यहीं पर है, इसी को हमें Solve करना है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कैसे Solve करेंगे इस प्रश्न को। देखिए दोस्तों हमें क्या करना है, इसी वाली संख्या को प्राप्त करना है। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, 12 दिया हुआ है। ठीक है, तो हम इन चारों में कुछ ऐसा करें कि हमारा 12 आ जाए, तो जो स्टेप इसमें अपनाएंगे वही स्टेप सब में अपनाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो क्या करेंगे, चलिए इसे Solve करते हैं। तो क्या करते हैं, पहले जोड़ लेते हैं, 3 और 8 11 हो जाएगा, 11 1 12 हो जाएगा और इसे जोड़ेंगे तो 13 हो जाएगा। और हमें लाना कितना था, 12, तो यहाँ पर कितना है, 13 आया है। ठीक है दोस्तों, तो आने की ये स्टेप बिल्कुल गलत है। तो चलिए दोस्तों इस स्टेप को ना फॉलो करते हुए दूसरे स्टेप को फॉलो करते हैं। तो क्या हो जाएगा, दूसरे स्टेप में क्या करेंगे दोस्तों, क्या करेंगे कि गुणा करते हैं। देखिए 3 में 8 से गुणा करेंगे तो 8 तिया के 24 होता है। ठीक है, तो यहाँ पर कितना दिया है, 12 दिया है, यानी कि ये भी स्टेप बिल्कुल गलत है। तो अब क्या करेंगे, देखिए दोस्तों अब क्या करेंगे कि अब ये करेंगे कि देख लीजिए 3 में 1 से गुणा करते हैं, 3 गुणे 1 कर लेंगे। ठीक है, और बीच में प्लस कर देंगे। उसके बाद 8 गुणे 1 कर देते हैं, पहले तो इसमें से गुणा करेंगे, फिर इसमें से, फिर इसमें से। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, 8 गुणे 1 हो जाएगा, फिर प्लस 1 गुणे 1 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, 1 गुणे 1 हो जाएगा। तो अब क्या करेंगे, 3 में 1 से गुणा करेंगे 3 ही आएगा, फिर उसके बाद 8 में 1 से गुणा करेंगे तो 8 ही आएगा, और 1 में 1 से गुणा करेंगे तो 1 ही आएगा। तो अब कितना, इसे आपस में जोड़ लेंगे तो कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा। देखिए दोस्तों आने की ये स्टेप फॉलो कर रहा है इसमें, ठीक है। तो अब यही वाला स्टेप जो है इसमें भी फॉलो करते हैं। तो क्या करेंगे, पहले 5 में 2 से गुणा करते हैं, दूसरे वाले में 5 में 2 से गुणा करते हैं, उसके बाद बीच में प्लस कर देंगे, उसके बाद 4 में 2 से गुणा करते हैं, 4 गुणे 2 कर लेंगे, उसके बाद 3 में 2 से गुणा करते हैं। ठीक है दोस्तों, 3 गुणे 2 हो जाएगा। अब क्या करेंगे, 5 दूना के 10 हो जाएगा और प्लस 4 दूना के 8 हो जाएगा, प्लस 3 दूना के 6 हो जाएगा। आप इसे आपस में ऐड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, 24 आ जाएगा। देखिए दोस्तों 24 आ गई बीच वाली संख्या, यानी कि ये स्टेप बिल्कुल सही है। तो चलिए दोस्तों इसी स्टेप से इसे भी हम Solve करें। देखिए दोस्तों आप क्या करेंगे, आप तीसरे वाले को Solve करते हैं। तीसरे वाले को Solve कैसे करेंगे, देखिए पहले से इसमें गुणा करेंगे, फिर इससे गुणा करेंगे, फिर इससे गुणा करेंगे। ठीक है, तो क्या हो जाएगा 1, ठीक है दोस्तों कितना हो जाएगा, 1 गुणे 1/2 हो जाएगा, फिर प्लस 3 गुणे 1/2 हो जाएगा। ठीक है, फिर कितना हो जाएगा, देखिए प्लस 2 गुणे 1/2 हो जाएगा। तो अब हम इसे कैसे Solve करेंगे, देखिए दोस्तों बहुत ही आसानी से इसे Solve कर सकते हैं, मात्र कुछ ही सेकेंड में। देखिए क्या करेंगे, अब देखिए ऊपर से ऊपर में गुणा करेंगे, ठीक है, इनमें ऊपर से ऊपर गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 1/2 आ जाएगा, और प्लस 3/2 आ जाएगा, और प्लस 1/2 आ जाएगा, सॉरी 2/2 आ जाएगा। ठीक है, तो अब इनको Solve करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, 3 आएगा। कितना आंसर आएगा, 3 आएगा। देखिए दोस्तों ऊपर का ऊपर जोड़ लेते हैं, कितना हो जाएगा, 3 1 4 2 6, 6 में अगर 2 से हम काट देंगे से 6 के 2 से तो कितना आएगा, 6/2 आएगा। तो इसे हम काटेंगे तो कितना आ जाएगा, 3 आएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है 3, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भी प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों चलते अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीसरा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या करना है, इसमें भी हमें लुप्त संख्या ज्ञात करना है। ठीक है, तो कैसे इसे Solve करेंगे, देखिए दोस्तों क्या दिया, 0 6 2 4। तो हमें क्या करना होता है, बीच वाली संख्या ही लाना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर मिसिंग नंबर बीच ही वाली संख्या है। ठीक है दोस्तों, तो अब मिसिंग नंबर बीच वाली संख्या है, तो मिसिंग नंबर बीच वाली संख्या को हम कैसे Solve करें। देखिए पहले क्या करते हैं, पहले हम जोड़ करते हैं। देखिए 0 में 6 जोड़ेंगे तो 6 ही आएगा, और फिर 6 में हम 4 जोड़ेंगे तो कितना आएगा 10, और 10 में हम 2 जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 12। देखिए यहाँ पर कितना दिया हुआ है 10, यानी कि ये स्टेप बिल्कुल गलत है। ठीक है दोस्तों, क्या स्टेप बिल्कुल गलत है। तो आप क्या करेंगे, देखिए दोस्तों आप क्या करें कि हमारे बीच वाली संख्या आ जाए, तो आप क्या करेंगे, हम इनको जोड़ लेते हैं। इन सभी को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 12 आएगा। आपको पता होगा कि ये 12 आएगा, और 12 में से क्या करेंगे, -2 कर देंगे तो कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा। देखिए दोस्तों 10 आ गया। हमने क्या किया, चारों कोनों की संख्या को आपस में जोड़ लिया और उसमें से 2 माइनस कर दिया तो बीच वाली संख्या आ गई। देखिए दोस्तों ये स्टेप इसमें काम किया, देखिए ये स्टेप इसमें काम करता है।
क्या करेंगे, 2 और 10 कितना हो जाएगा 12, 12 और 8 20 होता है, 20 और 6 26 होता है। ठीक है दोस्तों, तो अब क्या करेंगे, 26 में से माइनस 2 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 24 आ जाएगा। यानी कि ये स्टेप काम कर रहा है। ठीक है, ये स्टेप बिल्कुल सही है। चारों कोनों की संख्या को जोड़ लेंगे और उसमें से माइनस 2 कर देंगे तो बीच वाली संख्या आ जाएगी। देखिए दोस्तों, हमने क्या किया, चारों वाली संख्या को जोड़ दिया, चारों कोनों वाली संख्या को जोड़ दिया, उसमें से 2 माइनस कर दिया तो 24 आ गया। ठीक है दोस्तों, अब उसी प्रकार इसे Solve करते हैं। देखिए क्या करेंगे, 4 और 14, 14 में 4 जोड़ेंगे तो 18 हो जाएगा, 18 में 12 जोड़ेंगे तो 30 हो जाएगा और 30 में 10 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, कितना होगा, 40। अब 40 में से हम 2 माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 38 आएगा। कितना आ जाएगा, 38 आ जाएगा। यानी कि Missing Number क्या हमारी 38 है। ऑप्शन नंबर सी में दिया है तो ऑप्शन नंबर हमारा सी है, सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, चलते अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चौथा। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चौथे में क्या दिया हुआ है, लुप्त संख्या ज्ञात करना है। लुप्त संख्या हमारी यहीं पर है। ठीक है, इसी को हमें Solve करना है। तो कैसे Solve करेंगे, देखिए दोस्तों, यहाँ पर कितना दिया है 93, यहाँ पर कितना दिया हुआ 87, यहाँ पर कितना दिया हुआ है 63। ठीक है, कितना दिया हुआ है, 63 दिया हुआ है। तो हम इन तीनों में कुछ ऐसा करें कि हमारा कितना आ जाए, 3 आ जाए। तो देखिए दोस्तों, पहले क्या करते हैं, 93 और 27 को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। और 120 में से क्या करेंगे, माइनस 63 करेंगे तो कितना आ जाएगा, 67 आएगा। ठीक है, तो हमें तो 3 लाना है, यानी कि ये स्टेप बिल्कुल गलत है। तो आप क्या करेंगे, 93 में से इन दोनों संख्या को माइनस करेंगे। ठीक है, तो क्या आएगा, 93 में से इन दोनों संख्या को माइनस करेंगे तो इन्हें पहले हम ऐड करेंगे, तो ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, 90 आ जाएगा। यानी कि 93 में से हम 90 को माइनस करेंगे तो हमारा 3 आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए हमने क्या किया, पहले तो हम इन दोनों को जोड़ रहे थे और इसे माइनस कर रहे हैं तो हमारी संख्या नहीं आ रही थी, तो हमने 93 को छोड़ा और इन दोनों को जोड़ा। ठीक है दोस्तों, तो फिर उसमें से 93 में से 90 माइनस किया तो आ गया 3। ठीक है, अब यही स्टेप इसमें भी हम Solve करते हैं। देखिए इस क्या करेंगे, यहाँ पर कितना दिया हुआ है, 79। ठीक है, कितना दिया हुआ 79। अब क्या करेंगे, 79 में से 38 और 37, ठीक है दोस्तों, कितना 38 और 37 को हम माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा दोस्तों, 4 आ जाएगा हमारा। ठीक है, तो इतने इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 75। ठीक है, कितना हो जाएगा, 75। और 75 में से हम 89 में से हम 75 घटाएंगे तो 4 ही तो बचेगा ना दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर 4 आ गया। ठीक है, तो हमने क्या किया, 79 में से 37 और 38 दोनों को घटाया तो 4 आ गया। ठीक है, अब वही उसी स्टेप से इसमें भी हम Solve करेंगे। यहाँ पर कितना दिया है, 67। ठीक है, 67 दिया हुआ है ना, तो अब क्या करेंगे कि 16 और 42 दिया हुआ है, इन दोनों को हम क्या करेंगे, घटा देंगे 67 में से, तो कितना आ जाएगा दोस्तों, आप बता सकते हैं कि बहुत ही कितना आ सकता है। देखिए पहले क्या करेंगे, 42 और 16 को जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, 58 आएगा। कितना आएगा दोस्तों, 58 आएगा। अब क्या करेंगे, 67 में से 58 को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा, 9। कितना आ जाएगा, 9 आ जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, 9 भरा जाएगा और ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ 9, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों चलते अपने अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 5 में क्या करना हमें, इसमें भी हमें लुप्त संख्या ज्ञात करना है। देखिए दोस्तों लुप्त संख्या हमारी यहीं पर है। ठीक है, इसे कैसे Solve करेंगे, देखिए दोस्तों जब नीचे की संख्या को Solve करना है तो हम ऊपर वाली संख्या में कुछ ऐसा करेंगे कि नीचे वाली संख्या आ जाए। ठीक है, तो जो स्टेप हम पहले वाले में Solve करेंगे उसी स्टेप से दूसरे वाले को Solve करेंगे, फिर उसी स्टेप से तीसरे वाले को Solve करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो क्या करेंगे, 2 और 4 पहले हम जोड़ेंगे तो 6 आएगा, 20 नहीं आएगा। तो हम इसे गुणा करेंगे तो 8 आएगा, 20 नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, अब अगर इसमें माइनस करेंगे 2 आएगा, 20 नहीं आएगा। तो अब क्या करेंगे हम इन्हें इन दोनों में, ठीक, क्या करेंगे, देखिए दोस्तों आप जोड़ लेंगे, घटा लेंगे, भाग देंगे तो नहीं आएगा। तो अब क्या करेंगे, वर्ग करेंगे। ठीक है दोस्तों, क्या करेंगे, वर्ग, 2 का वर्ग करेंगे तो 4 आएगा और 4 का वर्ग करेंगे तो 16 आएगा। अब 4 और 16 को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर 20 आ गया। हमने क्या किया, 2 का वर्ग किया और 4 का वर्ग किया और इनको आपस में जोड़ दिया तो हमारी 20 आ गया। ठीक है, अब क्या करेंगे, 3 और 9, ठीक है, 3 का वर्ग करेंगे तो कितना होगा, 9 होगा और 9 का वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा, 81 होगा। ठीक है दोस्तों, 9 का वर्ग इससे 81 होता है। अब इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, 90। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर है 90। ठीक है, उसी प्रकार अब इसे Solve करते हैं। देखिए 1 का वर्ग, देखिए दोस्तों आपको बता देते हैं कि 1 का वर्ग, ठीक है, 1 का वर्ग हो, आघन हो, चाहे कितनी भी घातें हो, उसका मान हमेशा एक ही होता है। ठीक है, और 5 का वर्ग करेंगे तो कितना आ जाएगा, 25 आएगा। अब इन दोनों को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 26 आ जाएगा। देखिए दोस्तों किस ऑप्शन में दिया है 26, ऑप्शन नंबर डी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये पांचों प्रश्न आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो दोस्तों reasoning में Missing Number से संबंधित एक भी प्रश्न नहीं छोड़ेंगे, सभी प्रश्न को Solve कराएंगे पारी पारी से। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।